तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बात को हम लोग सबसे पहले सेथ फ्रीकिन रॉलिंस से। तो भाई आज से 14 साल पहले आज के दिन ही Seth Rollins ने WWE के साथ डील साइन करी थी एंड वो बन गए थे WWE टैलेंट। 14 साल बाद आज Seth Rollins कहाँ पे हैं वो आप सब देख सकते होगे। रॉलिंस का करियर भाई बहुत ज़्यादा आइकॉनिक रहा है। रॉलिंस ने करियर के स्टार्ट में ही बहुत कुछ अचीव कर लिया था। तीन चार साल बाद, पाँच साल बाद Seth Rollins एक पीक पे पहुंच गए थे। 2015 कौन भूल सकता है Seth Rollins का बेस्ट रन मेरे हिसाब से। उसके बाद सोलह में इंजर्ड हो गए वो अनफॉर्चुनेटली। Then उसके बाद रॉलिंस वापस आए, उसके बाद फिर से इन्होंने काफ़ी कुछ अचीव करा। तो Seth Rollins के साथ ओवरऑल चीज़ें बहुत सही चली है, बहुत अच्छे से चली है। Seth Rollins अभी इस प्लेस पे हैं तो उसके लिए उन्होंने काफ़ी ग्राइंड, काफ़ी हसल करा है एंड उनका सील्ड के साथ टाइम कौन भूल सकता है। तो एक बार अप्रिशिएट करना भाई रॉलिंस को, अनफॉर्चुनेटली वापस से इंजर्ड हो चुके हैं। हालांकि इस बार ये कोई सीरियस इंजरी नहीं है, पिछले वीडियो आप जाके चेक करो आपको प्रॉपर अपडेट मिलेगी। फिलहाल आज के दिन को लेकर अपडेट है कि 14 साल पहले आज के दिन ही 2010 में Seth Rollins WWE के साथ आए थे कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंड बाकी इतिहास गवाह है भाई कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Jey Uso को लेके। आप लोग इसके ऊपर, इस अपडेट के ऊपर अपने रिएक्शंस बताना कमेंट करके जरूर से। Jey Uso इंटरेस्टेड नहीं है एक Tag Team action के अंदर आने के लिए, यानी कि वापस से Tag Team action के अंदर Jey Uso आना नहीं चाहते हैं। हमें पता है कि Jey Uso को जाना जाता है Tag Team action के लिए ही, Jey Uso हो या फिर जिमी ऊसो, ये लोग पॉपुलर Tag Team action से ही हुए हैं। ऊसोज भाई लेजेंडरी टैग टीम में से एक, ग्रेटेस्ट टैग टीम्स में से एक। एंड यहाँ पे जब इनसे रिसेंट इंटरव्यू के अंदर क्वेश्चन पूछा गया कि क्या ये वापस से Tag Team action के अंदर आएंगे, अभी वो सिंगल्स स्टार के तौर पे, तौर पे बहुत अच्छा कर रहे हैं, सॉरी <laughs> तौर पे बहुत अच्छा कर रहे हैं, क्या ये वापस आ सकते हैं Tag Team action के अंदर? तो कहते हैं Jey Uso, If I could be honest right now, I would like to continue on my singles path right now. Me and my brother, यानी Jimmy Uso, we already the best tag team in WWE in history right now. That's checked off. तो कहते हैं कि मैं अगर ऑनेस्टली बताऊं तो मैं WWE के अंदर सिंगल्स एक्शन में ही रहना चाहूँगा। अभी हमें पता है, सबको पता है कि मैं और मेरा भाई ग्रेटेस्ट टैग टीम्स में से एक है, WWE के इतिहास की बेस्ट टैग टीम्स में से एक है। तो मुझे लगता है हमें कुछ प्रूव करने की नीड नहीं है एंड मुझे लगता है कि अभी सिंगल्स स्टार के तौर पर ही मैं आगे कंटिन्यू करना चाहूँगा। एंड I don't think कुछ गलत भी कह रहे हैं भाई। वैसे बहुत सारे लोग चाहेंगे कि ऊसोस का रीयूनियन हो जाए, ये लोग Tag Team action में कम्पीट करें, लेकिन Jey Uso के पीओवी से आप सोचो ना, अगर Jey Uso को मौका मिल रहा है कि वो एक सिंगल्स स्टार के तौर पर चमके तो वो उस मौके को क्यों ही ठुकराएंगे। बहुत अच्छा कर रहे हैं मर्चेंडाइज के मामले में भाई, हमेशा टॉप पे रहते हैं, चाहे सामने कितना भी बड़ा कोई भी क्यों ना आ जाए, Jey Uso टॉप टेन में रहते हैं तो रहते ही हैं। तो सब, सब कुछ इतना चल रहा है अच्छा भाई, तो फिर क्यों ही Jey Uso बीच में फट्टा करेंगे कि नहीं भाई मैं सिंगल्स स्टार नहीं बनूंगा, मैं Tag Team action के अंदर ही जाऊंगा। हाँ वो अलग बात है कि ओजी ब्लड लाइन के साथ आपको Jey Uso देखने को मिलेंगे, लेकिन ओजी ब्लड लाइन के साथ आने का मतलब ये नहीं है कि वो सिंगल्स स्टार नहीं रहेंगे। Tag Team action में आने का मतलब है कि वो सिंगल्स स्टार नहीं रहेंगे। मुझे लगता भी नहीं है कि अब ये वापस Tag Team action में जाएंगे। अब इसमें दिक्कत सिर्फ जिमी ऊसो के लिए होगी कि क्या ब्लड लाइन की स्टोरी खत्म होने के बाद जिमी ऊसो सर्वाइव कर पाएंगे, because Jey Uso का तो मैं श्योर हूँ, जिमी ऊसो का देखना होगा। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Smashing Machine को लेके, The Rock को लेके, फाइनल बॉस को लेके।
रॉक ने अपनी शूटिंग भाई कंप्लीट कर ली थी स्मैशिंग मशीन के लिए, मैंने आपको बताया था। एंड अभी जो फाइनल शूट है स्मैशिंग मशीन के लिए वो भी इस हफ्ते के बिगिनिंग में ही डन हो चुकी है, यानी कि अभी निकल के आई है पी डब्ल्यू इंसाइडर के अकॉर्डिंग अपडेट कि जो बची खुची शूटिंग बची थी भाई स्मैशिंग मशीन के लिए वो भी डन हो चुकी है, वो भी फिनिश हो चुकी है। एंड इन्होंने रैप कर दिया है कंप्लीट फिल्म के शूट को। अब अभी के हिसाब से रॉक बिल्कुल फ्री है, मतलब वो पहले ही हो गए थे, लेकिन फिर भी बोलो अगर फॉर्मेलिटी के लिए कि क्या पता भाई रॉक वेट कर रहे हो कि ये पूरी फिल्म शूट हो जाए, तो वो भी अगर वेट कर रहे हैं तो भाई वो शूटिंग भी डन हो चुकी है। एंड अब कोई नहीं रोक सकता है रॉक को आने से, यानी कि रॉक कभी भी आपको अपीयर होते हुए देखने को मिल सकते हैं। अब आप क्या सोचते हो कि आपको लगता है कि रॉक वापस आके 2024 में इसी साल एंड होने से पहले एक मैच कंप्लीट करेंगे? बिकॉज रूमर्स का स्टिल यही कहना है कि एक मैच रॉक का बाकी है इस साल। मुझे काफ़ी अनलाइकली लग रहा है भाई, मुझे दिख नहीं रहा है कि ये मैच होगा कहाँ पे। बैश इन बर्लिन में पॉसिबल ही नहीं है, बैड ब्लड में पॉसिबल ही नहीं है, मुझे लगता भी नहीं कि उस टाइम तक रॉक वापस आएंगे, भले वो फ्री है। उसके बाद चांस होगा कि शायद वो सऊदी के इवेंट में कंपीट करें या फिर वहाँ पे रिटर्न करें, लेकिन वहाँ पे भी काफ़ी अनलाइकली लगता है मुझे। सर्वाइवर सीरीज में चांसेस हैं उनके रिटर्न के, लेकिन उसके बाद सर्वाइवर सीरीज अपना साल का आखिरी इवेंट है, तो इस साल के एंड में कैसे कंपीट करेंगे रॉक, ये क्वेश्चन है। अभी के अकॉर्डिंग स्टिल यही अपडेट है कि शायद वो इस साल के एंड से पहले एक और मैच में कंपीट करेंगे, मेल्टजर का कहना है, लेकिन ऐसा कुछ दिख नहीं रहा हमें होते हुए। फिलहाल भाई स्मैशिंग मशीन की बात करें तो स्मैशिंग मशीन की शूटिंग हो चुकी है, डन हो चुकी है कंप्लीट। अभी के अकॉर्डिंग ये कुछ अपडेट है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Braun Strowman and Erick Rowan को लेके। तो भाई Braun Strowman and Erick Rowan सिर्फ यही दो मेंबर्स बचे हैं वाइट फैमिली से जो कि हमारे बीच में, एंड काफी अनफॉर्चुनेट बात है कि हमारे बीच में Bray Wyatt and Luke Harper नहीं है। अब ऐसे में कमेंट करते हैं Braun Strowman की क्या एरिक रोवन के साथ उनके सेम रिलेशंस हैं Bray Wyatt and Luke Harper की पासिंग के बाद, तो कहते हैं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, मैं देख रहा हूँ कि एरिक रोवन वापस आ चुका है, लेकिन हमारे रिलेशन सेम नहीं है, हम एक साथ वापस से वो बॉन्ड बना नहीं पा रहे। कहते हैं कि सेम लॉकर रूम में है हम लोग, लेकिन साथ में कभी भी हम लोग इंटरेक्ट कर ही नहीं पा रहे। इनका कहना है कि सब कुछ बदल गया Bray Wyatt and Luke Harper के जाने के बाद, एंड कुछ भी सेम नहीं रहा। कहना है इनका कि एक फैमिली का पार्ट होने के बावजूद, फैमिली मतलब ये रियल में फैमिली नहीं है, फैमिली मतलब इतना इनका बॉन्ड बन गया भाई कि आप फैमिली कह सकते हो, एक फैमिली का एक तरीके से पार्ट होने के बावजूद ये लोग साथ में नहीं है, तो इनको ये चीज़ कहीं ना कहीं हर्ट भी करती है। अब इनके रिलेशन सेम नहीं हो पाए, करती भी होगी भाई, बिल्कुल करती होगी। Braun Strowman ने काफ़ी टाइम बिताया वाइट फैमिली के साथ में, काफ़ी नाम बनाया है वाइट फैमिली के साथ में, एंड अब अगर पता चलता है कि Braun Strowman अब पहले की तरह इंटरेक्ट नहीं कर पाएंगे एरिक रोवन के साथ, वो भी इसीलिए because Luke Harper and Bray Wyatt इस दुनिया के अंदर नहीं है, तो ये चीज़ कहीं ना कहीं भाई बिल्कुल हर्ट करेगी। तो Braun Strowman इसी चीज़ को एड्रेस करते हैं एंड अभी के अकॉर्डिंग ये कुछ अपडेट है Braun Strowman and Erick Rowan के पर्सनल रिलेशंस को लेके। बात करते हैं गाइस हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि BABYFACE Roman Reigns and John Cena को लेके। जॉन सीना अगले साल अपने रिटायरमेंट टूर पे होने वाले हैं एंड बिल्कुल पॉसिबल है गाइस, मैं आपको बता दूं कि आपको BABYFACE Roman Reigns and John Cena के बीच में एक मैच देखने को मिलेगा। ये एक ऐसा मैच है जो कि WWE बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहेगी। इससे पहले भी BABYFACE Roman versus John Cena का मैच हो चुका है, लेकिन मुझे बताने की नीड नहीं है कि उस टाइम कौन से बेबी फेस रोमन थे, कौन से वाले रो-, रोमन रेंस थे।
एंड अब कौन से वाले रोमन रेंस हैं। तो अभी हमें कुछ टाइम लगेगा इस वाले BABYFACE रोमन को आइडेंटिफाई करने में भाई कि इनका कैरेक्टर कैसा है, गिमिक कैसा है, समझना पड़ेगा कि इसमें कितने लेयर्स हैं, क्या क्या कर सकते हैं रोमन। उसके बाद शायद हमें बेटर आइडिया लगेगा कि क्या रोमन जॉन सीना से कम्पीट करने लायक हैं या फिर नहीं। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली WWE अगले साल baby face Roman versus John Cena का मैच कराने वाली है, मोस्ट लाइकली मैच होने वाला है। कुछ ऐसे मैचेस हैं जो कि ऑलमोस्ट कंफर्म दिख रहे हैं, John Cena versus Orton, John Cena versus Cody Rhodes. John Cena साथ में आएंगे सीएम पंक के साथ में, नहीं तो उनको फेस करेंगे, या तो Tag Team में आपको देखने को मिलेंगे एक्शन में, नहीं तो उनको फेस करेंगे सीएम पंक को। उसके बाद जॉन सीना वर्सेस गुंथर, ये कंफर्म है। कुछ ऐसे मैचेस हैं John Cena versus Bron Breakker कह लो, तो ये ऑलरेडी काफी सारे मैचेस हो गए, लेकिन एक John Cena versus Roman Reigns का मैच बिग मनी मैच हो सकता है WWE के लिए, एंड स्पेशली इंडिया के अंदर बहुत ही ज़्यादा भाई, बहुत ज़्यादा हाइप बन जाएगी जब भी सीना रोमन आमने सामने आते हैं प्रॉपर मैच के लिए, तो हाइप बहुत बनती है। हमने दो दो बार देख लिया, पहले BABYFACE रोमन के रन में, उसके बाद हमने हील रोमन के रन में देखा, एंड वापस से BABYFACE रोमन के रन में हम लोग इसको देखेंगे। मोस्ट लाइकली आपको अगले साल 2025 में baby face Roman versus John Cena के बीच में एक फ्यूड देखने को मिलेगी, जहां पे आपको most likely Roman Reigns over जाते हुए दिखेंगे, शायद जॉन सीना हारेंगे। अभी कंफर्म नहीं कर सकता मैं इस चीज़ को, लेकिन प्रोबेबली ये वाला मैच हो सकता है। प्रोबेबली WWE इस चीज़ को ट्राई कर सकते हैं बिकॉज एक बिग मनी मैच है। क्या आप चाहते हो Roman Reigns versus John Cena का मैच देखना अगले साल? कमेंट करके बताना जरूर से। बाय द वे गाइस, फिलहाल इस वीडियो के लिए बस यही कुछ अपडेट्स थी। आपने वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक करें, शेयर नहीं करा तो शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब जरूर से करें। यहाँ पे आपको WWE की फास्टेस्ट अपडेट्स मिलती है। एंड रात की वीडियोस में अगर आपको थोड़ी गलतियाँ ज़्यादा मिले, गलतियाँ मतलब बोलने में मिस्टेक, फंबल, तो समझ लेना भाई कि जल्दबाजी की वीडियो, बिकॉज रात में थोड़ा रस करता हूँ मैं, तो उसमें गलतियाँ थोड़ी होती है, तो मैं कटवट नहीं मारता, मतलब ठीक है पब्लिश करते हैं भाई, सबको पता है इंसान है, गलतियाँ होती है। तो अगर थोड़ा सा आपको फंबल रात में एक्स्ट्रा दिखे तो ये मत सोचना कि भाई ये क्या रात में नशा करता है क्या, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, रात में रस में होता है कुछ। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, फॉलो करना मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन करना Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलेगा मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, see you, good night.